बिश्मिलायरमानुरहीम असलाम अलेकुम टेन के लाउस में एक्सराइज 1.2 फार और केपी के पोट्स की हैं पार्ट वन में नालिज विद कलंदर की जानेंट से ही खुश्यां बचों आज एक इस कुशन में हमें कह रहा है remove the following equations, अब आपने equation को solve करना है यह equation आपको दी गही है इसको आपने solve करना है लेकिन यह equation quadratic equation किए यहाँ जो एक्स की जो maximum power है वह four है ठीक है और quadratic equation में x की जो power होती है वह two होतीज़ अब इसको solve हमनी के तरह करना है solve करने का तरीकता यह होगा कि आपको equation दी गई होगी जूकर quadratic नहीं लेकिन आपने quadratic के तरीके से इसको solve करना तो सबसे पहले आप इस equation को convert करोगे quadratic quadratic equation की standard form ठीक है जब quadratic equation की standard form में सबस्क्राइब के convert हो जाएगी तो फिर इसके बाद आप इसको solve करोगे solve आप तीन तरीकों से कर सकते हो अपनी मरदी है चाहिए factorization करो quadratic equation quadratic formula करो या complete square करो मेरा आपको मशवरा है जब आप quadratic हो जाए तो आप इसको solve करोगे पहले आप factorization से देखो ठीक है आप factorization के मदद से स्साल करो अगर फेक्राइजेशन नहीं हो रही तो फिर आप इसको complete square या quadratic पर ले जो कि इसको इसको में बहुत आसन से यह solve हो जाएगा मैं दुबारा रिपीट कर रहा हो आपको इस exercise 1.2 में equations दी गहीं होगे जोके quadratic equation नहीं होगी आप सबसे पहले उसको quadratic में convert करोगे quadratic में convert करने के बाद आप इसको factorization या complete square जो वो available method है उसके जर्या आफसाल करागे अब equation को इसमें किस तरह करने x की power 4 है इसको 2 बना देना होगा तो different सवालों में different तरीके हैं हम इनको discuss करेंगे तो चेले वीडियो को आगास करते हैं सबसे पहला सवाल हमारे पास है यह आगी है solution में आजए अब आपने सवाल को गोड़ से देखने है यह आपको पता के quadratic equation मेरे पास जो standard form है वो है ax square plus vx plus c is equal to 0 आपने यह जो x 2 है इसको square बनाने जबके x यहाँ पर 4 है तो हम x power 4 इसको हम यह भी कह सकते है is equal to x power 2 multiply 2 इससे भी कह सकते है x power 2 multiply 2 is equal to x power 4 यह हम कह सकते है x power 4 is equal to x power 2 dot 2 multiply 2 और फिर हम इसको इस तरह भी लेख सकते हैं अगर हम x 4 की जगह x square को bracket में लगए तो बाहर क्या आएगा बाहर आ जाएगा इस तरह भी लेख सकते हैं x square ले लो और उसके उपर whole square यह चीज़ आ गई है इधर इस तरह कर लो x square और इसका भी square तो square square 4 यह चीज़ा है तो हम इस तरीके को यह अपलाई करेंगे हमारे पास क्या है x power 4 minus 5 x square plus 4 is equal to 0 तो आपने याद रखो जहां पर भी x power 4 लिखा हुए ठीक है यह जहां पर भी x लिखा हुए ठीक है उस दो आपनी x square बना देने है अब यहां आजो इसको आप इस तरह लेगा एक्स इसकेर हो इसकेर माइनस 5 एक्सकेर प्लस 4 is equal to 0 इस तरह भी होच जाए कोई फर्क नहीं पाए जब यह आप इस तरह आ जाए यह उस तरह आ जाए एक पास है लेकिन आप आप इस को इस तरह कर सकते हो इस ब्रैकेट के अंदर x square बंग है तो आपका ओलेट x square is equal to y इस equation में इस equation में इस equation में इस equation में नाम दे दो equation 1 इस equation में जहां जहां x square लिखा हुए आप y लगा दो हमने क्या किया x4 को हमने x square लिखा हुए आप इस equation में जहां-जहां x square लिखा हुए आप इसकी जगह y लगा दो यह प्रैकेट ना भी लगाओ तो कोई फर्क नहीं पड़ था 5 x square वैसे इस पूरे equation में जहां-जहां x square लिखा हुए आप इसकी जगह y लिख दो तो यह क्या है x square इस x square के जगह के आ जाएगा y तो यह बन जाएगा y y square माइनस 5 फिर x square आगए x square इसकी जगह भी लिख दो प्लस 4 is equal to 0 अब यह मेरे पास जो है quadratic equation बन गई है उस standard form में है जो मेरे पास variable है उसकी पावर आ गई है इसके पावर जब उसके रहो तो वो quadratic equation होती है अब मैं इसके क्या करूंगा इसको आगे solve करूंगा solve करने के लिए factorization करूंगा यहां पर क्या coefficient 1 है यहां coefficient यहां पर 4 है 1 को 4 से multiply करो 1 multiply 4 1 multiply 4 is equal to 4 दो ऐसे नमबर चाहिए जिनको multiply करो 4 आता हो लेकिन जब उनको plus करो तो minus 5 आए तो 1 4 जा 4 है अगर minus 1 minus 4 जीते हो जाएगा minus 5 और minus 1 multiply minus 4 minus minus plus हो जाएगा plus 4 और minus 1 minus 4 minus 5 अब मुझे दो factors मिल गए एक minus 1 है और एक minus 4 है तो इसको मैं यूँ solve करूंगा यह बराबर है y को minus 5 y के जगह लिखूंगा minus 1 y लिखते नहीं है minus y minus 4 y plus 4 is equal to 0 अब आगे इसको इस तरह ले जाते हैं इन दोनों के एक सेट में आदो y common ले लो y के साथ y multiply करो y square y के साथ minus 1 multiply करो तो minus y आचाएगा यहापे minus 4 common ले लो जो इस bracket में वो इदर ले आएगा minus 4 multiply y is equal to minus 4y minus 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 plus 4 1 जा 4 अब यह y minus 1 y minus 1 दो दफाए आच तो common ले लो y minus 1 बागी क्या आच यह y minus 4 y minus 4 is equal to 0 यह situation आगए है कि इन दो जो multiply हो रहे है तो 0 आ रहे है तो हो सकता है कि यह 0 हो यह 0 हो यह 0 हो ठीक है तो हम either r में इसको ले जाएंगे दो possibilities हैं हमारे पास यह तो हो सकता है y minus 1 0 के बादाबर है यह हो सकता है y minus 4 0 के बादाबर है अब आप इससे minus 1 को वहाँ shift करो तो यह हो जाएगा y is equal to 1 और minus 4 को वहाँ shift करो तो यह हो जाएगा तो अब यहां हम देखेंगे हम अपनी equation 1 के नीचे आ जाएगा हमने का था y is equal to x square तो हम कहेंगे but y is equal to x square y is equal to x square तो क्या हो जाएगा so x square is equal to 1 और x square is equal to 4 अब x square 1 है या x square 4 है अब बात अब भी clear में ही है आपने x square of 1 नहीं करना है आपने x fine करना है तो आप क्या करोगे x square के under root लेंगा जो square से cancel हो गया x is equal to 1 का under root 1 होता है तो यह आजएगा plus minus 1 या x square is equal to 4 under root इदर भी cancel हो गया x is equal to plus minus 2 तो जो solution set solution set आपके पास आजएगा plus minus 1 या plus minus उमीद है आपको अच्छे तरह concept clear हो गया होगा जितने पार्ट बाकी है वो स्वारे पर solve करके दिखाऊंगा लेकिन इतनी explanation मैं नहीं रखूँगा अगर समझने आए यह सवाल दोबारा देख लें clear हो गया तो अगले पार्ट की तरफ move करें आपको हमारे पास x44-7x2 plus 10 is equal to 0 वही बात है मैं दोबारा repeat नहीं करूँगा हम चाहेंगे कि first जो हमारे पास term है उसकी जो power हो square होने चाहिए तो हम इस x4 को यह कह देते है solution में आ जाए हम कह देते है x2 all square minus 7x2 plus 10 is equal to 0 अब आप यह वही बात करेंगे पहले बाली कि x2 को आप इसकी जगह आप y लगा दी ताकि आपको साल करने में उसानी हो तो इस equation में देखो y x2 यहाँ पे x2 यहाँ पे है तो इन दो जगों पे y लगाए तो यह equation हो जगी y ठीक है जो x2 है यहाँ वसकर नहीं लगा x2 के जगह मैंने इस सारे ब्रेकेट के इंतर जो इसकी जगह मैंने y लिग दिया और ब्रेकेट के बाहर square वैसे ही आजाए माइनस 7 अपनी जगह पीस x2 के जगह y आजाएगा plus 12 is equal to 0 बहुत असान है 1 और 12 को आपस में multiply करें 1 multiply है 12 is equal to 12 अब आपको दो ऐसे नंबर चाहिए जिनको multiply करो तो 12 अब लेकिन plus minus करो तो 7 है पहले आप minus को छोड़ो आप 7 है ठीक है तो आप कह दो 4 3s are 12 4 plus 3 is equal to 7 अब दूसरा मसला यहाँ आगे है मेरे पास कि यहाँ पे यहाँ पे मेरे पास 7 minus में है लेकिन यहाँ जो 7 आ रहा है plus में आ रहा है मैं 7 minus में जाएगे तो इसके लिए मैं क्या करूंगा मैं इसको भी minus कर दूंगा ठीक है minus 4 minus 3 minus 7 वो इस minus 7y के दो factors में यह मिल गया है minus 4y और minus 3y तो इसको बैसरा करूंगा y square minus 4y minus 3y plus 12 is equal to 0 अब यह एक सेट वन गया यह दूसरा सेट बन गया यहाँ क्या कामन है y common है y minus 4 यहाँ minus 3 common है minus 3y minus 3 multiply minus 4 minus minus plus 3 is equal to 0 minus 4y minus 4y minus 4 2 मरतबा आया है तो इसको मैं यहाँ लेक दूँगा y minus 4 common ले लूँगा y minus 3 y minus 3 is equal to 0 अब 2 possibilities आ जाएंगे आदर और y minus 4 is equal to 0 y minus 3 is equal to 0 minus 4 रुदर चला जाएगा y is equal to 4 minus 3 रुदर चला जाएगा y is equal to 3 यह तो हो गए मैं करना था मैं कहूंगा y किसके बराबर x square के बद y is equal to x square अब मैं यहां आ जाए x square is equal to 3 x is equal to plus minus under root 3 ठीक है तो रुदर 3 को open करो point में आ रहा है तो यह मेरा answer हो गया solution set मेरा आ जाएगा solution set हो गया plus minus 2 और plus minus under root 3 यह मेरा answer है next part को देखती है part 3 में भी same to same वही चीज है लेकिन 6 लगा हुए तो आपने 6 को ignore कर दाना है ठीक है x power 4 है x को square बनाना है solution में आ जाए 6 लेखेंगे 6 लेखेंगे x power 4 है x square minus 13 x square plus 5 is equal to 0 इस equation को मैं असरब लेख सकता हूँ x is 2 to the 4 वापा सुसालाथ में आ जाएगा अब यहां मैं कुछ मजीद साहूला के लिए यह अभी भी हो सकता है लेकिन मैं अपनी आसानी खेदी हम कहा देते हैं y is equal to x square आप y के जगा कुछ और डिजिट भी लगा सकते हैं z भी लगा सकते हैं p भी लगा सकते हैं अब जहां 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 x square अदर आप y लेको x square यह है इन दो पोजिशन पर आप y लेको 6 y square minus 13 y plus 5 is equal to 0 अब आप फर्स्ट वन को लाश्य मल्टिप्लाइ करो 6 multiply 5 6 multiply 5 is equal to 30 अब आप दो ऐसे नंबर बताओ जिनको multiply करूँ multiply करूँ तो 30 आए लेकिन जब प्लस करूँ तो 13 आए प्लस 5 तो 11 होता है तो इसमें तो possible नहीं है तो हमारे पास एक और 30 के multiple हैं 10 multiply 3 is equal to 30 और जब 10 और 3 को plus करूँ तो 13 होता है लेकिन देहां मुझे minus 13 चाहिए और यह plus 13 है तो इसका यह हल है कि आप इदर भी minus लगा तो minus 10 minus 3 minus 13 minus 10 multiply minus 3 minus minus plus हो जाएगा और यह plus 30 है तो यहां हम 13 y के जगा minus 10 y और minus 3 y लगा सकते हैं तो हम यह हो जाएगा 6 y से जीत है minus 3 y minus 10 y plus 5 is equal to 0 इन दोनों में क्या common है 3 common और y common है y इसमें भी है 3s में भी है minus 1 minus minus plus 5 minus 5 is equal to 0 इसको solve करने के जुवद भी नहीं इन डारेक्ट यहां से उठा के डालो शिर्फ चेक कर लो अब 2 y minus 1 common ले लो और 3 y minus 5 is equal to 0 आइडर आरवली situation हो जाएगी तो यह हो जाएगा 2 y minus 1 0 हो जाएगा 3 y minus 5 is equal to 0 minus 1 1 वाँ जाएगा plus 1 बन जाएगा 2 y is equal to 1 2 दो साइड पर डिवाइड होगा y is equal to 1 by 2 इतर आजा 3 y minus 5 वाँ जाएगा plus 5 बन जाएगा is equal to 5 3 दर भी डिवाइड होगा y is equal to 5 by 3 अब इससाल नहीं हुआ आपको y नहीं आपने x साइड करने हैं तो आपको होगे but y is equal to x square y is equal to x square तो जहाँ जहाँ यहाँ और यहाँ y लिखा हुआ है उसकी जगह आप x square लगा दे तो यह हो जाएगा x square is equal to 1 by 2 और x square is equal to 5 by 3 आपको x sign करने तो यह हो जाएगा x square is equal to 1 by 2 under root इदर भी under root इदर भी square x is equal to आप 1 का जो अंडर root 1 वता है और 2 का अंडर root point में आता है तो हम वैसे ही लिखेंगे plus minus 1 by root 2 यह दर आजाओ x square is equal to 5 by 3 x is equal to plus minus under root 5 by 3 तो solution set आपका बन जाएगा plus minus one by root 2 और root 5 by root root 3 तर भी लिख सकते हो और चाहो तो इस तर भी लिख सकते हो next part को देखते हैं part 4 आपके पार x plus 2 minus 1 y plus 2 is equal to 3 by 2 थोड़ो असा different level का सवाल आगे अब इसमें करना यह है कि x plus 2 2 इन दोनों को all terms के साथ multiply करना है फिर हमने आगल जाना है तो सवाल बहुत जरह लेंती होग जाएग ठीक है तो आप हम इदर यहां इस तरह करेंगे solution में आ रहे तो आपका हो बच्चों के लेट x plus 2 is equal to y जहां जहां x plus 2 लगा हूँ है ना वहां आप y लगा है तो यह अब आपके पास हो जाएगा x plus 2 इसके जगा आ जाएगा y फिर minus 1 x plus 2 के लगए 1 by y is equal to 3 by 2 अब यह आप denominators को सारे terms के साथ multiply करो यहां पे भी आप कर सकते थे लेकिन फिर x plus 2 को x plus 2 से multiply करो आपके सवाल थोड़ा सा length हो जाएगा अच्छा अब यहां अब आप कर लो आपके पास denominator है 2 है y है और इसका denominator 1 है तो वह नहीं यह थे तो हम कहेंगे with all the terms 2 y को सब terms के साथ multiply करो तो यह हो जाएगा यह आपके पास है y ठीक है इसको भी मैंस तरह बता देत हूँ आपके पास क्या है y इस y को आप multiply करो 2 x minus 1 by y इसको भी आप multiply कर दो 2 y से is equal to 3 by 2 इसको भी आप multiply कर दो 2 y से अब यहाँ बहुत असान है y y cancel हो जाएगा 2 y multiply y यह हो जाएगा 2 y को minus 2 y to cancel होगा 2 multiply 1 2 is equal to 3 multiply y 3 y 3 y को यहाँ shift करेंगे 3 y को यहाँ shift करेंगे तो यह हो जाएगा 2 y square minus 2 3 y यहाँ आके बन जाएगा minus 3 y is equal to 0 अब आप इसको अरेंज कर आप पहले y square वाला फिर simple y वाला और फिर number तो यह हो जाएगा 2 y square minus 3 y minus 2 is equal to 0 अब यहाँ आपके पास जो है standard form में quadratic equation बन गई 2 multiply 2 is equal to 4 2 multiply 2 is equal to 4 अब दो ऐसे number चाहेगे जिनको multiply करूं 4 आए लेकिन plus करूं तो 3 आए तो यह 4 1s आफो 4 4 minus 1 is equal to 3 लेकिन यहाँ मुझे minus 3 चाहिए minus 3 चाहिए तो मैं इसको minus 4 कर देता है इसको plus 1 कर देता है minus 4 plus 1 minus 3 minus 4 multiply 1 it will be minus 4 2 multiply minus 2 it will be minus 4 तो sine का कोई मसला नहीं है 2 factors मिलगे 1 minus 4 है 1 तो यह हो जाएगा 2 y scale minus 4y plus y minus 2 is equal to 0 2 common है और y common है y minus 2 कुछ भी common नहीं है तो मैं plus y minus 2 कुछ भी common नहीं तो मैं plus 1 common ले लूंग y minus 2 is equal to 0 1 multiply by y plus minus minus 1 multiply by 2 is equal to minus 2 y minus 2 y minus 2 common ले ले बागी क्या बागी क्या बाज गया 2 y plus 1 is equal to 0 आधर और पे चले जाएगा y minus 2 is equal to 0 या 2 y plus 1 is equal to 0 यह हो जाएगा y is equal to 2 और यह हो जाएगा 2 y is equal to 1 2 इधर भी 2 इधर भी divide करें y is equal to 1 by 2 तो अभी यह answer नहीं है क्या आपने y find नहीं करना है आपने x find करना है तो अब हम कहेंगे ठीक है हम क्या y किसके बढ़ाबर है y बढ़ाबर है x minus 2 के हम कहेंगे इंगे y is equal to x plus 2 के तो यहां जहाँ y लिखा हुए इसके जगह x plus 2 लगाओ यहां जब y लिखा हुए इसके जगह x plus 2 लगाओ तो जब आप इनकी जगह x plus 2 लगाओगे तो यह इस तरह हो जाएगा यह हो जाएगा आपके पाल x plus 2 is equal to 2 और यह हो जाएगा x plus 2 is equal to 1 by 2 2 लगाओ x is equal to 2 minus 2 x is equal to 0 a plus 2 लगाओगे x is equal to plus 2 लगाओगे minus 1 by 2 plus 2 minus 2 लगा x is equal to 2 लगाओगे 2 लगाओगे 1 1 multiply minus 1 minus 1 2 divided by 1 is 1 2 divided by 1 is 2 or multiply by minus 2 x is equal to minus 1 minus 4 minus 5 by 2 2 solution set यह आपके पास है 0 or minus 5 by 2 यह आपका answer तो इसके साल थी है हमारी exercise 1.2 का part 1 अपने अस्ताम पर पहुचा जिसमें हम हमें 5 सवालात को solve किया है अगलर सवालात थोड़ो से डिफरेंट हैं आप इन 5 सवालात के प्रेक्टिस करें कल इंशालला अगले लेक्चर में जो बाकी 5-6 सवालात हैं उनको भी आपके सब्सक्राइब करेंगे तो वीडियो में संद आईए इसको लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें गर्मी बहुत हो गए वीडियो में मलाकात होगे अलाफस